अब आपके साथ शेयर करने जारी हूं शिमना मिर्च का मिर्ची वड़े की रेसेपी बारिश के सिजन में आलू बड़ा मिर्ची वड़ा बहुत ही स्वाधिश्ट लगते हैं तो चलते हैं किचन के और देखें इससे कैसे तयार करते हैं उसके लिए मैंने आलू को बाल लिया से आप इसे बारिक मेश कर लें या फिर इस तरह से किसनी रहती है इससे किस लें आलू का हमें छोटे-छोटे मतलब बारिक मेश कर लें ताकि आलू बड़ा जब हम बनाएं या मिर्ची में भारें तो बड़े-बड़े टुकडे ना हूं जिससे हमारे वह तूट करके उबालते समय ज्यादा देर पानी में न रखें जैसे ही आलू की गुकर की सीटी निकले उसके बाद आप आलू को अलग बाहर निकाल लें पानी से तो वह सोगी नहीं होते हैं और इसमें हतीन हरी मिर्च आदा चमच लाल मिर्च हल्दी पाउडर वन फोर्ट और एक चमच म ने धनिया पाउडर को मिक्स किया है और इन सभी सामग्रियों के साथ में मैंने इसमें पान चमच करीबन नमक लेंगे अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आयाते से लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी न भूले ताकि मेरी नो मैं भूल गई थी तो अब इसको मिक्स कर लेती हूं अगर आपको आलू बड़े का ये बेटर बगार ना हो लसन प्याज के साथ तो वह रेसिपी भी मेरे डली हुई है आलू बड़े की डिसके विशो बाक्स में लिंक डाल दूँगी अब मैंने इसमें तीन कप बेसन लिय और यह आप देख सकते हैं यह खड़ा धनिया सोफ और जीरे का पाउडर बना के रखती हूं मैं अभी रेनी सीजर बारिश के सीजर में बना के रखती हूं अभी मैंने आदा चमच लाल मिर्शली वन फोर्थ चमच हल्दी पाउडर और यह आदा चमच करीबन अजवाइन को मैंने अच्छ से हातों की साहता से चार से पांच बार जब तक थोड़ा सा हलका हलका पाउडर नहीं बन जाता है तब तक हमें इसको क्रश करना है और धनिया का और सोफ और जीरे का जो मैं पाउडर बनाती हूं इसका हम तीन चमच धनिया एक चमच जीरा और एक चमच सोफ लेती हूं उसको सेख करके हम बना कर रख दे खलबत्य में कुटके अब इसमें मैंने पॉन चमच करीबन नमक लिया है अब हम इसमें मिश्रन को तयार कर लेते बैटर को और इसमें मैंने करीबन एक कप पानी अभी ल दिक्कत होती है और यह मैंने बारिक मिल का बेशन जो रहता है उसके अलू बड़े या मिर्ची वाड़ा बहुत अच्छा बनता है उस बेशन का उप्योग किया है अब इसमें मैंने पानी डाल दिया देख सकते हैं आप इस तरह से हम हातों की सायता से इसको अच्छे से मिक कटने ही कर रही हूं ताकि यह जो नए देखती रहता है बनाने जो नए बनाएंगे तो उनको भी अच्छे से बनाना बेटर आ जाएगा अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और ले लेते हैं त्योंकि मेरे को बेटर जो है थोड़ा सा गाड़ा लग रहा है लग बग हमें हमारा बेटर तैयार हो चुका है और इसको हम एक तरफ रख देते हैं अब मैं कड़ाई ले ले लेती हूं कड़ाई में मैं तेल गरम करने के लिए रख देती हूं तो इस तरह से आप तेल अच्छा डालना है हमें और इदर से तेल गरम हो रहा जब तक मैंने मिर्चियों को कट कर लिया है वीडियो चालू करना भूल गई थी तो एक मिर्ची मैंने तीन मिर्च ली है शिमला मिर्च इसमें से यह एक मिर्च तो मैंने काट ली है इस तरह से और अब हम एक मिर् कर लेते हैं तो इस तरह से आप इसमें मसाला भर करके मिर्ची वड़ा तैयार कर सकते हैं यह खाने में बहुत ही रेस्टी लगता है और बहुत ही स्वादिश्ट लगता है तो आप एक बार अवश्य ट्राइब करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यह बड़ी म नहीं कटे तो इसको आगे चाकू की सायता से थोड़ा सा कट मारके फिर आप काट सकते हैं और इस तरह से इसको साफ कर ले और यह जो बनिव ही है बीच का पोशन ऐसा का ऐसा रहने दे ताकि हमको आलू भरने में दिक्कत ना हो तो इस तरह से में देखिए यह भी कट कर ले इसका को इखिए बहुत है यह इस तरह से इसका पोशिण को अलग-अलग पोशिण है तो इसमें हम अलग-अलग are ऑरानी अलो का मसाला बहर देंगे अब इस तरह से मेने जो ऊपर का पोशान हे उस पोशन को हम इस तरह से कट कर लेंगे गोल राउं से और इसके हम अलग करतेंगे अब हमारी शिमला मिर्च भी मसाला भरने के लिए तया है इस तरह से मैं फिर से वीडियो भूल गई थी तो ये दो मिर्च मैंने भर ली है और ये बड़ी वाली जो हमने हाफ शोटी वाली जो है इसको हमने काटा था तो इसको हम इस तरह से मसाला भर देते हैं, कम ज़्यादा आप अपने स्वाद अनुसार भर सकते हैं, पर ये आलू का मसाला अच्छा भरेंगे, तो स्वाद बहुत अच्छा आता है, इस तरह से देखी, इसको मैंने भर के रखा है, और इस तरह से जोड करके, ये तूट प्याच के बना रही हूं, इस तरह से, तो आप देख सकते हैं, मिर्ची वड़े कीरे से पी, भोती टेस्टी बनकर तयार होते हैं, इस तरह से फिल कर दें, तो इस तरह से इसमें 10 टुकडे, शिमला मिर्च के तयार हुए थे, तो इस तरह से हमारे 10 आलू बड़े, इस मिश बनकर तयार होंगे, यह पिंच आफ मैंने मिठा सोडा लिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जब आप मिठा सोडा तभी डालें, जब आप तलने के लिए, तेल भी हमारा गरम हो जाए, और यह मैंने तीन चमच थोड़ा सा तेल का मोय अंडाला है, इस से हमारे आ मैंने एक कप पे एक चमच आप तेल, गरम तेल है, इसको मिक्स कर दिया है, और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें, आलू बड़े, स्वारी मिर्ची बड़े, इस तरह से रख कर इस पे हम आलू का यह बेशन का बेटर जो है, वो लपेट लेते हैं, और यह देखिए तेल भी चेक कर लेते हैं, तेल हमारा गरम हो चुका है, ज्यादा गरम नहीं हो, मिडियम तेल गरम है हमारा, इसे पे हमें आलू बड़े को, मिर्ची बड़े को, यह आलू बड़ा जो भी आप बनाएं, उसको हमें फ्राइ करना है, तो यह देख सकते हैं, यह जो हाफ-ाफ मिर्ची थी उसको इस तरह से हाफ-ाफ करने में यह रहता है कि हमें पकड़ने में भी आसान हो जाती है इस तरह से आप मिर्चीवड़ को बणा लें आप innocне तो पीली शिम्ला मिर्च लंबी रहती है उनका अब भी इसी तरह से बना सकते हैं मिर्ची वड़ा मुझे शिमला मिर्च के मिर्ची वड़े ज्यादा पसंद आते हैं तो मैं इस तरह से बनाती हूं और बारिश के सिजन में भोती स्वादिश लगते हैं खाना तो एक बार अवश्य ट्राय करें बीना लसन पे आज के मिर्च मिर्ची वड़े पे वह हमारा कच्चा रह जाएगा तो इस तरह से पहले तो हमें हिलाना नहीं है अब इसको देख सकते हैं अब थोड़ से चिपक गए हैं तो इनको मैं अलग-अलग कर लेती हूं और इस तरह से मिनको पलट देते हैं तो अलट-पलट करते हूं हमने मिर्ची पूरी कच्ची है तो अच्छे से इसमें पग जाती है मिडियम फ्लेम पर और इसी तरह से अगर आप प्याज के भजिये भी खाना पसंद करते हैं तो प्याज की रिंग्स इस तरह से आप काट लें जैसे मैंने शिम्ला मिर्च की रिंग्स काट नहीं है और उसके बाद प्याज की रिंग्स में भी आप आलू का मसाला भरके प्याज के भजिये भी बना सकते अगर आप प्याज लसन खाना पसंद करते हैं तो तो यह हमारे देख सकते हैं और मिर्ची वड़ा बन कर तयार हो चुका है और इसका कलर भी कितना अच्छा है आप इससे पुद पर अवश्य ट्राय करें यह हमारे मिर्ची वड़ा शिम्ला मिर्च का मिर्ची वड़ा तयार है थैंक्स फर वाचिंग मिलते हैं इसी तरह की टेस्टी नहीं रेसिपी के साथ